अच्छा मुझे आप एक बात बताइए, जब भी आप एक नया टीवी लेने जाते हैं तो आप देखते हैं कि सेम साइज़ का टीवी ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन के साथ, लेकिन प्राइस में काफ़ी डिफरेंस होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो देखिए, इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, पर जो सबसे मेन रीज़न होता है कि उस टीवी में आपके रेजोल्यूशंस कितने हैं। मतलब सीधा सीधा मैं बात करूँ तो आपका टीवी क्या full hd है, Hd Ready है या 4K है, तो इनमें डिफरेंसेस क्या क्या हैं और आपके लिए कौन सा टीवी बेस्ट रहेगा। चलिए आज की वीडियो में अपन इसी में बात करते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello friends, my name is Swapna Srivastava और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल NAYI RAFTAAR। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि ये रेजोल्यूशन क्या होता है। तो देखिए, अगर हम टीवी की बात करते हैं या फिर इनफैक्ट मॉनिटर की बात कर लीजिए, तो आप जो भी पिक्चर देखते हैं या जैसा आपके फ़ोन में मैं अभी मैं आपको दिख रहा हूँ, ये जो भी पिक्चर आपको दिख रहा है, ये ऐसा नहीं कि डायरेक्ट वो कंप्लीट एक पिक्चर है। उस स्क्रीन में बहुत छोटे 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 डॉट्स होते हैं, वो सारे डॉट्स मिलकर एक पिक्चर को बनाते हैं और ये जो छोटे छोटे डॉट्स होते हैं इसी को हम रेजोल्यूशन कहते हैं। मतलब बहुत सारे रेजोल्यूशन जब मिलते हैं तब वो पिक्चर बनाते हैं। क्लियर फंडा ये है कि जितने ज़्यादा डॉट्स उतना क्लियर पिक्चर, और जितने कम डॉट्स उतना ज़्यादा आपका स्क्रेटेड आपका इमेज आएगा। ये जो अपन लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं कि आपको इमेज फटी फटी दिख रही है, पिक्चर फटी फटी दिख रही है, वैसा होता है। तो ये तो बात हो गया आपका रेजोल्यूशन की। अब बात करते हैं कि ये जो Hd Ready या full hd या 4K ये क्या है। तो देखिए, जो Hd Ready है वो क्या होता है आपका seven twenty into one zero eight zero P, ये रेजोल्यूशन के साथ आता है। मतलब इसको अगर आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो रफली ये आपको 1 मिलियन रेजोल्यूशन आपका आता है, 1 मिलियन पिक्सल इसमें आपको देखने को आपको मिल जाता है। मतलब सीधी सी बात है कि 1 मिलियन पिक्सल वाला जो टीवी है वो आपका Hd Ready TV होता है। तो Hd Ready TV आपको किसको लेना चाहिए? तो अगर आप स्मॉल स्क्रीन का टीवी ले रहे हैं 24-27 इंच का, हालांकि कोई आज की डेट में इसको लेता नहीं, एट मैक्स 32 इंच, 32 इंच के टीवी में आप Hd Ready आप टीवी ले सकते हैं। कई कंपनी आपको 32 इंच में Hd Ready TV देती है और आप उसको ले सकते हैं। कंडीशन सिर्फ एक है कि अगर आप उसको अपने हॉल में लगा रहे हैं या फिर आपके रूम में लगा रहे हैं, वहाँ पे आपकी दूरी है टीवी से, मतलब अगर आप टीवी से दूर बैठ के देख सकते हैं तो फिर आप Hd Ready 32 inch में बिल्कुल ले सकते हैं। बट इसके ऊपर आपको Hd Ready बिल्कुल नहीं लेना है। एट लास्ट 32 इंच के बाद आपको Hd Ready बिल्कुल नहीं लेना है। अब बात करते हैं हम full hd की। तो full hd में भी देखिए सेम आपका फंडा आता है, उसमें जो पिक्सल काउंट आपका आएगा वो आता है one zero eight zero into one nine two zero pixel, और इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो रफली आपको 2 मिलियन के आसपास आपको पिक्सल इसमें देखने को मिल जाएगा। Hd Ready में 1 मिलियन, इसमें आपको 2 मिलियन। मतलब सीधी सी बात है, जब एक Hd Ready और एक full hd TV का आप आमने सामने रखेंगे या फिर आजू बाजू में रखेंगे तो जो full hd का आपका स्क्रीन है वो काफ़ी ब्राइट, काफ़ी अच्छा पिक्चर क्वालिटी आपको मिलेगा। रीज़न आपको सामने है कि उसमें आपका पिक्सल काउंट ज़्यादा हो जाते हैं। तो फिर ये full hd किसको लेना चाहिए? तो देखिए, जैसे मैं आपको बताया कि 32 इंच तक आप Hd Ready ले सकते हैं या 32 इंच से ही आप full hd भी ले सकते हैं, और उसको आप ले जा सकते हैं रफली 47 इंच तक।
47 इंच तक मुझे लगता है कि बस वहाँ तक आपको full hd लेना चाहिए। इसके बीच में 32 से लेकर 47 के बीच में आप जो भी टीवी ले रहे हैं आराम से आप full hd ले लीजिए, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बहुत अच्छा स्क्रीन क्वालिटी, बहुत अच्छा पिक्चर आपको देखने को मिलेगा। बात कहाँ पर आ जाएगी जब आप 50 इंच का टीवी ले रहे हैं। चलिए एक सेकंड के लिए मान लेते हैं कि 50 इंच का टीवी भी आप full hd ले सकते हैं एट लास्ट, बस उस वहाँ पर आपको रुकना ही पड़ेगा। वहाँ पर शुरुआत होती है बात 4K की। तो अब ये 4K क्या है, तो ये भी जैसा तक अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि सारा खेल जो है वो रेजोल्यूशन का है। के में रेजोल्यूशन देखने को मिलता है आपको two one six zero into three eight four zero. अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको 8 मिलियन से ज़्यादा पिक्सल देखने को मिलेगा। मतलब डिफरेंस समझिए, full hd में आपको 2 मिलियन, hd ready में 1 मिलियन और 4K में 8 मिलियन। और जैसा मैंने आपको बताया कि जितने ज़्यादा पिक्सल उतना अच्छा क्वालिटी, तो आप समझिए कि 4K का क्वालिटी आपका कैसा होगा। हालांकि इसके लिए आपको 4K content भी चाहिए ताकि वो उसके साथ प्रॉपर जस्टिफाई कर पाए। लेकिन अगर आप 50 इंच या उससे ऊपर का टीवी ले रहे हैं आज की डेट में, तो नो मैटर कि आज की डेट में आपके पास कोई 4K में कंटेंट हो कि ना हो, तो 4K tv ही लेना है। क्योंकि अगर आप आज टीवी ले रहे हैं तो ऐसा तो नहीं नेक्स्ट ईयर फिर से आप टीवी लेंगे। तो आपको अगर 50 इंच या उससे ऊपर, चाहे 50, 55, 60, 65, जितना आपको लेना है वो आपकी मर्जी है, आपको 4K tv के साथ ही जाना है ताकि आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिले, बेस्ट पिक्चर क्वालिटी मिले। तो ये डिफरेंस शायद आपको समझ में आ गया होगा आपका hd ready, full hd और 4K में। और आपको समझ में भी आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा बेटर है। हालांकि सिर्फ इससे ही टीवी सेलेक्ट नहीं किया जाता, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आपका एलईडी है कि OLED है या फिर QLED है, बहुत सारे मैटर होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपको एग्जैक्टली जानना है कि एक टीवी लेने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ देखना है, तो उस पर भी मैं अलग से एक वीडियो बनाया हूँ tv buying guide का, उसको मैं लिंक कर देता हूँ, आप उस वीडियो को भी पूरा देख लीजिए। आप उस वीडियो को देख लीजिए और इस वीडियो को, दोनों वीडियो को आप देख लीजिए। डेफिनेटली आप आराम से समझ सकते हैं कि आपको कौन सा टीवी लेना है, आप आराम से उसको चॉइस कर सकते हैं। तो बस यही था आज के वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Take care.